मरवड़ी मेड़ी आप देख रहे हैं आज दिन बर की बड़ी अपडेट में बात करेंगे 1 जून 2022 से राजिस्तान समेत देश में कई बड़े बतलाओं की क्योंकि 1 जून 2022 से देश में कई ऐसे नए नेम बदल रहे हैं जिसका आम आदमी की जिन्दगी पर सीधा असर बढ़ने वाला है खास कर जून का महिना किसानों और छात्राओं के लिए खुसियां लेकर भी आएगा यानि कि किसानों और छात्रों के जून में कही न कहीं बड़े बदलाव होंगे लेकिन देखे उससे पहले आपको बता दूँ एक जून 2022 से LPG Gage Cylinder की कीमते बढ़ सकती है क्यूंकि आपको बताई है हर महिने की पहली तारिक को LPG Gage Cylinder की कीमते तई होती है ऐसे में इस बार भी कीमते बढ़ने की संभावना है देखे जून के महिने में एक और बड़ा बदला हो रहा है इंडिया Post Payments Bank यानि की IPP ने कहा है कि अब आधार Inbuilt Payment System के लिए इसूर चार्ज का भुकतान करना होगा नियमों के तहत हर महिने पहले तीन A.E.P.S. लेंदेन मुक्त होगे और देखे जून 2022 का महिना स्कूल में पढ़ने वाले चात्रों के लिए भी काफी बड़ा महिना रहने वाला है राजिस्तान बोड पांचवी और आटवी की ककसा का रिजल्ट जून के पहले सब्ताय में जारी हो सकता है आलंगी पिसली साल की तरह इस बार भी पांचवी ककसा का सत्परति सत्परिणाम रहेगा इन चात्रों को ग्रेट मिलेंगे जबकि आटवी ककसा में इस बार विधारतियों को फेल करने का भी प्रावधान है यानि कि बड़ी वाप्लेट यह है जून के पहले सब्ताय में इन चात्रों ने एक्जाम के दोरान महनत की थी उनका परिणाम मिलेगा और देखे किसानों के लिए भी जून का महीना दो बड़ी खुसकबरी लेकर आ रहा है 31 माई को परधान मंत्री नरेंद्र मोदी किसानों के खातों में 22,000 रुपे की किस्त डालेंगे यानि कि 11 किस्त का पेशा किसान जून के महीने में ही खर्च कर सकेंगे और देखे सबसे बड़ी खुसकबरी तो किसानों के लिए ये है क्योंकि किसानों को सबसे ज़्यादा इंतिजार मानसून का रहता है क्योंकि दकसिनी पस्चीमी मानसून को भारत की करसी आधारित आर्थ विवस्ता की जीवन रेखा समझा जाता है खुसकबरी ये है मोसम इभाग ने अब भुई से वानी कर दी है 39 जून को दक्सनी पस्ची में मानसून भारत में परवेस कर गया है और मानसून 2022 जून के महिने में पूरे देश में चा जाएगा यानि कि जो किसान मानसून का बेस अबरी से इंतिजार कर रहे हैं उनका इंतिजार जून के महिने में खत्म होने वाला है जून के महिने में एक और बड़ा बदलाव हो रहा है लेकिन ये बड़ा बदलाव आपकी जेब ढिली करेगा एक जून 2022 से वाहनों का थर्ड पार्टी बीमा महंगा होने जा रहा है यानि कि आपको इंसोरेंस प्रीमियम का ज्यादा भुखतान करना होगा नए केवल चार पाई या वाहनों बलकि दो पाई या वाहन के मालिकों पर भी बड़ी हुई दरे लागू होगी सरकार ने थर्ड पार्टी मोटर वेहिकल इंसोरेंस के प्रीमियम रेट में इज़ाफा कर दिया है तो यही थी आज की बड़ी अपडेट